जॉनी डैप ने पूर्व पतनी पर 50 मिलियन डॉलर का मुकदमा ठोका हॉलिवुड के मशूर अभी नेता जॉनी डैप ने अपनी पूर्व पतनी अम्बेर हट के खिलाफ घरेलू हिंसा का आरोप लगाते हुए 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर का मानहानी का मुकदमा दायर किया है पारेट्स ओफ दी केरिबियन फ्रेंचाइजी के अभी नेता जॉनी डैप ने खुबसूरत अक्ट्रिस और पूर्व पतनी अम्बेर हट पर मानहानी का मुकदमा किया है जिन्होंने 50 मिलियन डॉलर की मांग की थी आपको बता दें कि जॉनी के वकीलों ने हर्ट के खिलाफ मानहानी का मुकदमा दायर किया है जॉनी और उनकी वकीलों ने आरोप लगाया है कि डैप की पूर्व पतनी अम्बेर हट ने एक मिलियन डॉलर के मानहानी के मुकदमे में मुकदमा दायर किया था जिसे 18 दिसम्ब 2018 के आप एड में प्रकाशित किया गया था इसके साथ ही जॉनी के वकीलों ने बताया है कि हर्ट घरेलू उत्पीडन की शिकार नहीं है वे एक अपरादी है डैप के खिलाफ आरोपो का धोका बताते हुए मुकदमा दायर किया गया था जॉनी डैप और अंबीर हर्ट के बीश शादी के दो साल बाद 2017 में तरलाख हो गया था दोनों ने 2011 में फिल्म दा रम डायरी के सेट पर मिलने के बाद डेटिंग शुरू कर दी थी